नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। इस वीडियो में मैं आप लोगों के सारे डाउट खत्म करने वाला हूं रेलवे से संबंधित, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद रेलवे ने Railway group D में काफ़ी चेंजेस किए हुए हैं, नियम में काफ़ी चेंजेस किए हुए हैं कि Railway group D से ITI को हटा दिया जाएगा। जैसे कि दोस्तों, ITI हटने से पहले जिन दोस्तों ने फॉर्म भर दिया है वो लोग अब क्या करें। फॉर्म भरने की फॉर्म जिन्होंने भर दिया है, जिन्होंने गलती कर दी है, वो दोस्त क्या करें और आप लोगों की फीस कैसे वापस मिलेगी, ITI वालों को 10 नंबर की छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, आरआरबी अपनी जोन बदलेगा या नहीं बदलेगा, इन सभी बातों पर हम लोग फुल्ली डिस्कस करेंगे। इसलिए आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है। इस वीडियो में आप लोगों को काफ़ी जानकारी मिलेगी रेलवे से संबंधित। तो दोस्तों, नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कर लें, क्योंकि इसमें कोई ना आपको पैसा मिलना है, आपको एकदम फ्री सेवा मिल रही है। इस इन वीडियो से काफ़ी जानकारी भी मिलती है। तो नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक करें और चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकॉन है उस पर उस पर भी क्लिक करें। उस पर क्लिक करने से होगा ये कि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने जब जिन दोस्तों ने फॉर्म भर दिया है तो ये फॉर्म 10/2018 से भरे जा रहे थे, ठीक है। और दोस्तों जो इसकी जो लास्ट डेट होगी वो 31/3/2018 कंफर्म होगी। आने वाले दिनों में रेलवे अपने जो फॉर्म जो दोस्त मेरे डालेंगे, जो बच्चे जो फॉर्म इसमें अप्लाई करेंगे, उसकी रेलवे ने जो डेट बढ़ाई है वो 31/3/2018 बढ़ा दी गई है। लेकिन अभी ऑफिशियल साइट पर यह निर्धारित नहीं की गई है, क्योंकि 28 तारीख के बाद ये निर्धारित की जाएगी कि इसकी डेट जो है वो 31/3/2018 ही रहेगी। तो दोस्तों इसमें तीसरा पॉइंट यह है कि ITI हटने से पहले जिन दोस्तों ने फॉर्म भर दिया है वो दोस्त अब क्या करें। जिन दोस्तों ने ग्रुप डी का फॉर्म पहले से ही भर दिया है, जब इसमें ITI जरूरी था और सब पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते थे, लेकिन 28 तारीख के बाद दोस्तों आप लोग 28 तारीख के बाद मान लीजिए 28 तारीख के बाद आरआरबी की साइट पर आप सभी लोग दोबारा से सारी पोस्ट सिलेक्ट कर सकते हैं और दोबारा फॉर्म भर सकते हैं। ना इसमें आपको कोई चार्ज देना होगा। इंटरनेट पर जाकर, इंटरनेट कैफे पर जाकर आप लोग इसको दोबारा से सारी पोस्टों को सिलेक्ट कर सकते हैं और फॉर्म भर सकते हैं। और फॉर्म भरने के बाद आप लोगों को काफ़ी आसानी हो जाएगी और सारी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों शायद इस पॉइंट से आप सभी का डाउट खत्म हो चुका होगा।
देखिए दोस्तों, चौथा पॉइंट इसमें यह है कि आरआरबी अपने जोन क्या बदलेगा। तो दोस्तों आरआरबी अपने जोन नहीं बदलेगा, ये 100% कंफर्म है। तो दोस्तों आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए, रेलवे की तैयारी अच्छे से कीजिए ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि 31 तारीख कर दी गई इसकी लास्ट डेट, आपके पास समय ज़्यादा है, इस समय का उपयोग करें और समय का सदुपयोग बिल्कुल भी ना करें। कम से कम 5 से 6 घंटे स्टडी पर फोकस करें, तभी आप लोगों का सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट इसमें पॉइंट यह है कि जिन्होंने फीस सबमिट कर दी है उनकी फीस कैसे वापस होगी। दोस्तों जिन दोस्तों ने पाँच सौ रुपये फीस सबमिट की है उनके चार सौ रुपये फीस है जो वापस हो जाएगी, और जिन दोस्तों ने दो सौ पचास रुपये सबमिट की है उनकी भी फीस वापस होगी, क्योंकि उनके लिए बिल्कुल ये फ्री है। दोस्तों रेलवे ने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि पिछली बार रेलवे ने Railway group D में कम से कम बयालीस हज़ार कुछ VACANCY निकली थी, इसलिए फॉर्म काफ़ी पड़े थे और कई लोगों ने एग्जाम को छोड़ दिया था, इसलिए रेलवे को काफ़ी नुकसान इसमें हुआ था। इसलिए रेलवे ने इस ये नया नया जो नियम निकाला है कि इस बार जो एग्जाम होगा वो कंप्यूटर आधारित एग्जाम होगा, इसलिए रेलवे ने पाँच सौ रुपये इसमें किए थे। लेकिन दोस्तों आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोगों की फीस वापस होगी। देखिए जनरल और ओबीसी की जो फीस होगी चार सौ रुपये वो वापस हो जाएगी, और एस सी एस टी की जो फीस जो है दो सौ पचास रुपये वो फ्री एंड कॉस्ट है, बिल्कुल एकदम फ्री है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें ये आ रहा है कि फॉर्म भरने से पहले जिन दोस्त जिन दोस्तों ने गलती कर दी है वो छात्र क्या करें। देखिए जिन दोस्तों ने फॉर्म भर दिया है उनको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 28 तारीख के बाद उनके सामने एक ऐसा विकल्प होगा कि जिन दोस्तों ने अपने नाम में कुछ चेंजेस हुआ, कुछ नाम में गड़बड़ हो गई या गलत हो गया नाम, तो वो दोस्त अपने अपना नाम सही कर सकते हैं। उनको ऑप्शन दिया जाएगा, पूरा मतलब फॉर्म खुल खुलकर आएगा 28 तारीख के बाद। आप लोग दोबारा से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और सही कर सकते हैं और सारी पोस्ट को सिलेक्ट भी कर सकते हैं और, और पूरा फॉर्म कंप्लीट भी कर सकते हैं। इसलिए निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका फॉर्म खराब नहीं हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें यह है कि ITI वालों को क्या 10 नंबर की छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो दोस्तों इस पे कहना तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है, क्योंकि Railway group D से ITI को हटा दिया गया है, इसमें ITI को मान्यता इसमें नहीं दी जा रही। तो मेरे अंदाज में तो मुश्किल ही है कि 10 नंबर के इसमें ITI वालों को छूट दी जाएगी, तो मुश्किल ही है ITI वालों को 10 नंबर की छूट इसमें दी जाए। तो इसमें ग्रुप डी से ITI को हटा दिया गया, इसलिए आप लोग तैयारी अभी से कीजिए, क्योंकि मेरिट लिस्ट जा, जाने के आसार बहुत ही बम्पर आसार ज़्यादा हैं। सबसे ज़्यादा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार मेरिट लिस्ट सबसे हाई जाएगी, इसलिए तैयारी अच्छे से कीजिए ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो सके।
तो दोस्तों, जो मैंने आप लोगों को जानकारी दी है Railway group D से संबंधित, आशा करते हैं आज का वीडियो आप सभी को लोगों को पसंद आया होगा और आप लोगों को इससे काफी जानकारी मिली होगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो बनता ही है इस वीडियो पर, और शेयर भी कर दें, और नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक करना ना भूलें, और चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन पर क्लिक करें। बेल आइकॉन पर क्लिक करने से होगा ये कि मेरे नए वीडियो की अपडेट आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।